नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं PNB Gilts Limited के बारे में। आपको बताना चाहेंगे कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को तीन रुपये प्रति शेयर का डिविडेंड दिया है, तो जिनके पास भी शेयर है उनको प्रति शेयर के हिसाब से तीन रुपये का डिविडेंड मिलेगा। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम रिजल्ट्स को देख लेते हैं। ये जो आंकड़े दिए गए हैं वो हैं लाख में। सबसे पहले रिजल्ट के फॉर्मेट को समझ लेते हैं। आपको जो सबसे लास्ट में कॉलम दिखाई दे रहा है वो मार्च बीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं, जो सेकंड नंबर पे कॉलम है वो दिसंबर बीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं, और जो आपको सबसे पहले आंकड़े दिखाई दे रहे हैं वो मार्च इक्कीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं। तो बात कर लेते हैं टोटल इनकम की। मार्च बीस क्वार्टर में जो इनकम थी वो थी सत्ताईस हज़ार छः सौ चौबीस लाख की, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में बत्तीस हज़ार तीन सौ सात लाख की हो गई और मार्च इक्कीस क्वार्टर में अठारह हज़ार चार सौ तेरह लाख की हो गई। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं मार्च बीस से मार्च इक्कीस की टोटल इनकम को, यानी कि ईयर ऑन ईयर में इनकम हमें घटती हुई दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, यानी कि दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस की इनकम को, तो वहाँ पर भी हमें इनकम में कमी होती हुई दिखाई दे रही है। अब हम एक्सपेंसेस को देख लेते हैं। बात करते हैं अगर मार्च बीस क्वार्टर के एक्सपेंसेस की, वो थे चौदह हज़ार चार सौ सत्रह लाख के, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में नौ हज़ार नौ सौ चौरासी लाख के हो गए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में अठारह हज़ार सात सौ इक्कीस लाख के हुए। तो यहाँ पर हमें मार्च बीस से मार्च इक्कीस यानी कि ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, यानी दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस के एक्सपेंसेस को, तो यहाँ भी हमें काफ़ी ज़्यादा वृद्धि होती हुई नजर आ रही है एक्सपेंसेस में। तो ईयर ऑन ईयर में इनकम जो है वो घटी है और एक्सपेंसेस बढ़े हैं। अब हम कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस को भी देख लेते हैं। तो बात करते हैं सबसे पहले प्रॉफिट बिफोर टैक्स की। मार्च बीस क्वार्टर में तेरह हज़ार दो सौ छः लाख के प्रॉफिट थे, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में बाईस हज़ार तीन सौ तेईस लाख के हो गए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में ये कंपनी जो है लॉस में आई एक हज़ार एक सौ अस्सी लाख के। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो हमें मार्च बीस से मार्च इक्कीस में यानी कि ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट बिफोर टैक्स घटते हुए नजर आ रहे हैं, यानी कि कंपनी प्रॉफिट से लॉस में आई है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, यानी दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस की, तो यहाँ भी हमें कंपनी प्रॉफिट से लॉस में आती हुई दिखाई दे रही है। अब हम नेट प्रॉफिट एंड लॉस को देख लेते हैं। तो बात करते हैं अगर प्रॉफिट आप loss for the period की, तो मार्च बीस क्वार्टर में नौ हज़ार नौ सौ एक लाख के प्रॉफिट थे, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में सोलह हज़ार सात सौ छः लाख के हो गए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में ये एक हज़ार चार सौ तेरह लाख के लॉस हो गए। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं मार्च बीस से मार्च इक्कीस के कंपैरिजन को, तो यहाँ पर हमें लॉस जो है वो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी कंपनी प्रॉफिट से लॉस में आई है ईयर ऑन ईयर में। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, यानी दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस की, तो यहाँ भी हमें कंपनी प्रॉफिट से लॉस में आती हुई दिखाई दे रही है। तो कंपनी का ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस जो है वो काफ़ी ज़्यादा खराब होता हुआ नजर आ रहा है। अब हम कंपनी के एसेंशियल्स की बात कर लेते हैं। कंपनी के मार्केट कैप को देखते हैं तो एक हज़ार पाँच सौ अंठानवे दशमलव चार नौ करोड़ की है। नंबर ऑफ शेयर जो मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं वो है अठारह करोड़ के। शेयर का पीबी रेशियो एक दशमलव एक का है और डिविडेंड यील्ड तीन दशमलव तीन आठ प्रतिशत का है। ऑपरेटिंग रेवेन्यू की बात करते हैं तो नौ सौ पच्चीस दशमलव सात चार करोड़ का ऑपरेटिंग रेवेन्यू है। प्रमोटर्स की होल्डिंग्स जो है वो चौहत्तर दशमलव जीरो सात प्रतिशत है। सेल्स ग्रोथ सतहत्तर दशमलव पाँच छः प्रतिशत का है और आर ओ सी छः दशमलव नौ दो प्रतिशत का है। एडवांसेस को देखें तो जीरो के हैं और शेयर का जो पी रेशियो है वो दो दशमलव आठ दो है, तो पी काफ़ी ठीक नज़र आ रहा है। फेस वैल्यू दस रुपये है और बुक वैल्यू अस्सी दशमलव नौ चार रुपये है। कंपनी की बात करते हैं अगर नेट प्रॉफिट की, तो एक सौ छियासी दशमलव तीन पाँच करोड़ के नेट प्रॉफिट हैं। ई पी एस इकतीस दशमलव पाँच एक रुपये है।
आर ओ ई उन्नीस दशमलव तीन एक प्रतिशत का है और अगर बात करते हैं हम प्रॉफिट ग्रोथ की तो वह है दो सौ बावन दशमलव पाँच छः प्रतिशत का। तो यहाँ पर हमने कंपनी के एसेंशियल्स को देख लिया। अब हम बात करते हैं अगर शेयर प्राइस की तो वो है अट्ठासी दशमलव छः पाँच यानी अट्ठासी रुपये पैंसठ पैसे आज के दिन का लास्ट ट्रेडिंग प्राइस है। बात करते हैं अगर आज के दिन की परफॉर्मेंस की तो तीन दशमलव आठ सात प्रतिशत के पॉजिटिव रिटर्न्स रहे। अगर हम देखते हैं फिफ्टी टू वीक्स हाई यानी बावन हफ्तों के सबसे उच्चतम स्तर को तो वह चौरानवे रुपये पैंसठ पैसे जो कि तीन जून दो हज़ार इक्कीस को बना था। अब हम फिफ्टी टू वीक्स लो की बात कर लेते हैं यानी बावन हफ्तों के सबसे निम्नतम स्तर की तो वह चौंतीस दशमलव सात पाँच जो कि सोलह जुलाई दो हज़ार बीस को बना था। डिलीवरेबल क्वांटिटी का प्रतिशत अगर आप देखेंगे आपको सबसे नीचे दिखाई देगा परसेंटेज ऑफ डिलीवरेबल क्वांटिटी वो है छियालीस दशमलव छः सात प्रतिशत की, यानी कि जितने भी शेयर आज के दिन में ट्रेड हुए थे उसमें से लगभग छियालीस प्रतिशत की डिलीवरी शेयर होल्डर्स के द्वारा उठाई गई है। तो डिलीवरेबल क्वांटिटी जो है वो भी काफ़ी बेहतर नज़र आ रही है। अब हम कंपनी के पिछले चार वर्षों की परफॉर्मेंस को भी देख लेते हैं कि पिछले चार वर्षों में किस तरीके से परफॉर्म किया है। तो दो हज़ार सत्रह में कंपनी का रेवेन्यू था पाँच सौ करोड़, जो कि दो हज़ार अठारह में चार सौ दो करोड़ का हो गया। दो हज़ार उन्नीस में ये पाँच सौ आठ करोड़ हुआ और दो हज़ार बीस में आठ सौ बयासी करोड़ का हो गया। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं रेवेन्यू को तो दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार अठारह में हमें काफ़ी ज़्यादा कमी होते हुए नजर आ रही है रेवेन्यू में, लेकिन अठारह से उन्नीस में हमें वृद्धि दिखाई देती है और उन्नीस से बीस में भी हमको वृद्धि दिखाई दे रही है। तो लगातार अगर पिछले तीन वर्षों की बात करते हैं तो रेवेन्यू लगातार बढ़े हैं। बात कर लेते हैं प्रॉफिट की। दो हज़ार सत्रह में एक सौ सड़सठ करोड़ के प्रॉफिट थे, दो हज़ार अठारह में जो एक करोड़ के हो गए, दो हज़ार उन्नीस में बावन करोड़ के हुए और दो हज़ार बीस में एक सौ छियासी करोड़ के हो गए। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो हमें सत्रह से अठारह में प्रॉफिट जो है काफ़ी ज़्यादा कम होते हुए नज़र आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं दो हज़ार उन्नीस में तो यहाँ पर हमें अठारह से उन्नीस में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि दिखाई दे रही है और उन्नीस से बीस में भी हमें प्रॉफिट बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। तो पिछले तीन वर्षों में प्रॉफिट भी बढ़े हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख लेते हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग जून बीस में थी चौहत्तर दशमलव जीरो सात, जो कि मार्च इक्कीस में भी बनी हुई है। एफ I S की होल्डिंग जीरो दशमलव जीरो चार प्रतिशत के स्थान पर जीरो दशमलव दो नौ प्रतिशत हुई है, तो एफ I S की होल्डिंग्स में वृद्धि हुई है। डी I S की होल्डिंग जीरो दशमलव एक नौ प्रतिशत से घटकर जीरो दशमलव जीरो एक प्रतिशत हुई है, तो डी I S की होल्डिंग्स में कमी आई है। और पब्लिक होल्डिंग पच्चीस दशमलव सात जीरो प्रतिशत से घटकर पच्चीस दशमलव छः तीन प्रतिशत हुई है, तो पब्लिक होल्डिंग में भी कमी आई है। तो अगर हम बात करते हैं ओवरऑल रिजल्ट्स की तो हमें कंपनी के रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा खराब होते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी की परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा गिरती हुई नजर आ रही है, क्योंकि कंपनी के जो प्रॉफिट है वो खत्म होते हुए नजर आ रहे हैं, कंपनी लॉस में दिखाई।